Hello everyone, welcome to my YouTube channel accountancy by Akash Kaushik. आज की वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे TS Grewal sir की बुक के क्वेश्चन। तो हमारे दो ही क्वेश्चन रह गए थे, अब हम उनको कवर करेंगे जब गारंटी एक पार्टनर देता है फर्म को। तो क्वेश्चन नंबर 94 हमें दिया गया है, एक बार उसको अच्छे से हम रीड करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 94 में हमें दिया गया है कि तीन चार्टेड अकाउंटेंट हैं, उनके नाम हैं अभिजीत, बलजीत और चरणजीत। उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है थ्री टू वन। चरणजीत को बेटा गारंटी दी गई है not less than one fifteen thousand. तो भाई चरणजीत को गारंटी दी गई थी पंद्रह हज़ार पर एनम की। कुछ नहीं पता तो ये माना जाएगा वो गारंटी रिमेनिंग पार्टनर्स ने दी है, यानी कि अभिजीत और बलजीत ने गारंटी दी गई होगी। सेकंड पॉइंट, पॉइंट पर दिया गया था कि Baljeet gives a guarantee to the effect that gross fees earned by him for the firm, यानी कि बेटा यहाँ पर बलजीत ने किसको, फॉर दी फर्म, यहाँ पे बलजीत फर्म को गारंटी दे रहा है कि जितनी वो ग्रॉस फीस अर्न खुद करता था, जो फीस अर्न करेगा shall be equal to his average gross fees of the preceding 5 years when he was carrying on profession alone, which on an average work out at 25,000. तो पहले पॉइंट, जो पहला पॉइंट था वहाँ पर चरणजीत को फर्म ने गारंटी दी है कि आपको साल भर के पंद्रह हज़ार रुपये प्रॉफिट के दिए जाएँगे। बलजीत ने यहाँ पर फर्म को गारंटी दी थी कि जब वो एवरेज, वो कहते नहीं है, जब वो पाँच साल तक उसने बिजनेस को अकेले चलाया, अलोन चलाया, तो उसने एवरेज कितना कमाया हर साल का, पच्चीस हज़ार रुपये। तो यहाँ पे बलजीत बेसिकली फर्म को ये बोल रहा है कि वो प-, पच्चीस हज़ार रुपये फर्म को कमा कर देगा, यानी कि जब एक पार्टनर गारंटी देता है फर्म को। तो फर्म का प्रॉफिट हुआ पिचहत्तर हज़ार रुपये, जिसमें ग्रॉस फीस बलजीत ने कितने कमाए बेटा, सोलह हज़ार रुपये। जो बलजीत है वो बोल रहा था कि उस ट्वेंटी फाइव कमाएगा, बट कमाए कितने, सोलह हज़ार रुपये। तो बलजीत ने कितने पैसे नहीं कमाए, नौ हज़ार रुपये कम कमाए। ठीक है, तो बेटा ये नौ हज़ार रुपये कौ-, कौन देगा, बलजीत फर्म को देगा। आपको एक एप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाना है, तो आप फॉर्मेट देखेंगे, यहाँ फॉर्मेट बनाया जाएगा पार्टनर्स का क्या है, पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट। ठीक है, अब सबसे पहले लिखा जाएगा क्या, पार्टनर्स का प्रॉफिट। ठीक है, तो पार्टनर्स का नहीं, फर्म का प्रॉफिट। तो फर्म का प्रॉफिट क्या है, तो फर्म का प्रॉफिट दिया गया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो आपको पता है प्रॉफिट को कहाँ शो किया जाता है, क्रेडिट साइड में लिखेंगे बाय नेट प्रॉफिट।
सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड। उसके बाद बलजीत ने फर्म को कहा था कि वो उनको ट्वेंटी फाइव कमा कर देगा, कमाए सोलह, तो जो पैसे नहीं कमा कर दिए उसको देने तो पड़ेंगे। तो बाय बलजीत कैपिटल अकाउंट कितने बेटा, नौ हज़ार रुपये। तो फर्म के पास टोटल अब कितना पैसा आ गया है, एटी फोर थाउजेंड आ चुका है। तो हमें लिख देंगे एटी फोर थाउजेंड। बेटा यहाँ एक बार स्केल से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो टोटल फर्म के पास कितना पैसा आ गया, एटी फोर थाउजेंड। ठीक है, तो यहाँ लिखा जाएगा एटी फोर थाउजेंड। टू लिखेंगे टू प्रॉफिट शेयर कितना, एटी फोर थाउजेंड। पार्टनर्स के बीच में इस प्रॉफिट को शेयर किया जाएगा। पार्टनर्स के नाम क्या है, अभिजीत, बलजीत और चरणजीत। <clears throat> तो ये लिखेंगे अभिजीत, देन बलजीत और चरणजीत। बेटा गैप किस लिए रखा जाता है, गैप इसलिए रखा जाता है क्योंकि क्वेश्चन है गारंटी का। एक पार्टनर्स को पैसा मिलेगा, किसी पार्टनर को देना पड़ेगा। तो बेटा 84 को तो पहले डिस्ट्रीब्यूट करेंगे थ्री टू वन में, तो ये आ जाएगा फोर्टी टू थाउजेंड अभिजीत का प्रॉफिट शेयर, बलजीत का ट्वेंटी एट थाउजेंड या फोर्टीन थाउजेंड। बेटा क्वेश्चन में चरणजीत को गारंटी मिल रखी थी कि कम से कम आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे। क्या वो मान जाएगा फोर्टीन में? नहीं बेटा, पूरे पैसे मिलने चाहिए। कितने पैसे कम है गारंटी में? एक हज़ार रुपये। तो ये एक हज़ार रुपये उसको दे दिए जाएंगे जो भी डेफिशिएंसी थी चरणजीत के प्रॉफिट में। तो चरणजीत का प्रॉफिट शेयर हो गया पंद्रह हज़ार रुपये। जो डेफिशिएंसी थी, जो कमी थी एक हज़ार रुपये की, वो किसने पूरी करी है बेटा? वो दोनों पार्टनर्स ने। आपको पता है अभिजीत, बलजीत और चरणजीत थ्री टू वन में पार्टनर्स हैं। गारंटी अगर चरणजीत को मिल रखी है तो पैसा कौन भरेगा? अभिजीत और बलजीत। किस रेशियो में? थ्री टू में। तो बेटा हज़ार रुपये को थ्री टू में करेंगे तो six hundred six hundred rupees Abhijeet पे करेगा, फोर हंड्रेड रुपीज़ बलजीत। तो बेटा ये करने के बाद forty one thousand four hundred rupees Abhijeet और यहाँ आ जाएगा twenty seven thousand six hundred rupees Baljeet. ठीक है, अब देखेंगे हम इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन। बेटा यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर 95 दिया गया है कि एग, जैन, सैम और टीम पार्टनर्स हैं। अभी रेशियो का कुछ नहीं पता। प्रॉफिट है बेटा यहाँ वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड होना चाहिए था, पर ये गलती से ज़ीरो ज़्यादा आ गया है।
इसको वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आप कर लेना, ठीक है। तो बेटा जैन, सैम और टिम पार्टनर्स हैं और प्रॉफिट है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, एक लाख बीस हज़ार। वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट करने बेटा? Equally among the partners without giving the effect. Okay fine. Sam को guarantee, Sam guarantee to the firm, यहाँ पे सैम ने गारंटी फर्म को दी है बेटा कितने की? एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये की। Any shortfall in these would be met by him. Sam ने बोला है फर्म को कि कितना कमा के देगा? एक पैंतीस। ये उसने, इसने बोला फर्म कितना कमाएगा? एक पैंतीस, और कोई भी कमी होती है उसमें तो बेटा वो पैसा कौन भरेगा? सैम। यानी इसने ये नहीं कहा कि वो पूरा ये कमा के देगा, सैम ने बोला कि फर्म कमाएगा, फर्म वुड अर्न एक पैंतीस फर्म कमाएगा। अगर फर्म एक पैंतीस से कम कमाता है तो वो पैसा कौन पे करेगा? सैम पे करेगा। प्रॉफिट था टू टू वन का और हमें जर्नल एंट्री पास करनी है इसके लिए। स्टार्ट करेंगे बेटा। पहले तो आप जर्नल का स्पेस छोड़ लेंगे। तो बेटा सबसे पहले जो पैसा दिया जाता है कब दिया जाता है? जब सेशन एंड होने के बाद, तभी तो प्रॉफिट वॉफिट का पैसा आएगा। Twenty twenty two March thirty one, ठीक है। तो यहाँ लिखा जाएगा जो पैसा दिया जा रहा है, पहले बात तो ठीक है, जो हमने रोंगली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था वो वापस लिया जाएगा, तो पार्टनर्स के अकाउंट से वो पैसा कम हो जाएगा। तो जेंस कैपिटल अकाउंट डेबिट, फिर टिम्स कैपिटल अकाउंट डेबिट, और लास्ट में क्या है? Sam's capital account debit to, यहाँ आएगा profit and loss adjustment account, profit and loss adjustment account. बेटा कितना पैसा गलत बांट दिया था? एक लाख बीस हज़ार। अब आपको पता है क्वेश्चन तो एडजस्टमेंट का है, आप कहोगे सर एप्रोप्रिएशन क्यों नहीं आया? बेटा ये सारी चीज़ें हम एडजस्टमेंट अकाउंट में करते हैं। अगर आपको याद होगा किसी भी गलती को सुधारना है तो हम एडजस्टमेंट टेबल में करते थे, तो एडजस्टमेंट टेबल के अंदर से ही बेटा हमने जो पैसा गलत बांट दिया था, एक लाख बीस हज़ार जो बांट दिया था वो पैसा वापस लिया जा रहा है, तभी तो इन पार्टनर्स के अकाउंट क्या होते हैं? डेबिट। बेटा इक्वल रेशियो में हमने बांट दिया था forty thousand, forty thousand, forty thousand, ये पैसा वापस ले लिया, being profit taken back from partners, partners से ये पैसा वापस लिया है बेटा, ठीक है। उसके बाद बेटा गारंटी किसने दी थी? गारंटी दी थी जैन ने। कितने की? कि भाई एक बीस से अगर कम होगा तो वो पैसा भरेगा। बेटा एक बीस कमाया, गारंटी थी एक पैंतीस की, पंद्रह हजार रुपये कौन भरेगा? सैम। तो लिखेंगे March thirty one Sam's Capital account debit to, ये किसको पे कर रहा है बेटा? फर्म को। तो ये भी कहाँ दिखाया जाएगा? Profit and loss adjustment account में ही हो रहा है ये सारा काम, जो भी गलतियाँ हो रही है ठीक हो रही हैं। पहले तो पैसा वापस ले लिया पंद्रह हज़ार रुपये बेटा, यहाँ पर हमने दिखा दिए, ये किसने दिए? सैम ने दिए। अब इनको बिल्कुल ठीक करेंगे तो रेक्टिफाई करने के बाद पता लग गया कि फर्म के पास बेटा एक बीस आ गए, पंद्रह हज़ार रुपये आ गए। अब फर्म के पास एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये आ चुके हैं, तो वो सही रेशियो में वापस कर दिया जाएगा। तो profit and loss adjustment account debit to तीनों पार्टनर्स को दे दिया जाएगा ये पैसा। वो भी किस रेशियो में बेटा? वो भी इनकी सही रेशियो में। वो क्या है? टू टू वन। गलत रेशियो में बांट दिया था इक्वली, वो सही रेशियो में बांटा जाएगा टू टू वन में। To Jen's capital account to Tim's capital account to Sam's capital account being profit shared among the partners in among the partners in इनकी करेक्ट रेशियो में, वो क्या है? Two ratio two ratio one. तो बेटा एक बीस जो गलत बांट दिया था प्रॉफिट, वो पहले तो पैसा वापस लिया फर्म ने, तभी तो पार्टनर्स के अकाउंट क्या हो गए? डेबिट हो गए। चालीस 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 इक्वल रेशियो में बांट दिया था और सही रेशियो ये नहीं थी, वो कि टू टू वन थी। तो पहले तो प्रॉफिट का पैसा वापस लिया, एक लाख बीस जो बांट दिया था, था और फर्म ने यानी एक बीस कमाया। एक पार्टनर ने कहा था, सैम ने कहा था कि फर्म कम से कम एक पैंतीस कमाएगा, बेटा पंद्रह कम कमाया, तो पंद्रह हज़ार रुपये किससे वापस लिए? वापस क्या पंद्रह हज़ार रुपये किससे लिए एक्स्ट्रा? किससे? सैम से। फर्म के पास ये पैसा आ गया। टोटल फर्म के पास कितना पैसा आ गया? एक लाख पैंतीस हज़ार। बेटा इसको सही रेशियो में बांटा जाएगा, वो क्या है? टू टू वन। तो बेटा ये बांटा जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टी फोर थाउजेंड जैन को मिलेगा प्रॉफिट का शेयर, फिफ्टी फोर थाउजेंड टीम को, और ट्वेंटी फोर थाउजेंड प्रॉफिट का शेयर किसको मिलेगा? सैम को। ठीक है, ये चैप्टर हमारा बेटा क्या हो गया? कवर हो गया। इस चैप्टर से रिलेटेड या इन दोनों क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.